हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। Welcome back to my channel. Subscribe कीजिए रूमी फैमिली ब्लॉग को और बेल आइकन दबाइए न्यू रेसिपी सबसे पहले देखने के लिए। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ सिर्फ तीन इंग्रेडिएंट्स से बनने वाली मिठाई की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। तो ये मिठाई मैं बग़ैर गैस जलाए ही बनाकर तैयार करूँगी। तो ये ये मिठाई बग़ैर ताम झाम के कम समय में बनकर तैयार हो जाता है। तो चलिए इसे बनाते हैं। तो देखिए, सबसे पहले मैंने वन बाउल चीनी और इसमें चार हरी इलायची डालकर पीस लिया है और एक बारीक छन्नी से छान कर तैयार किया है चीनी का पाउडर। और ये वन बाउल नारियल का बुरादा ऐड किया है और ये देखिए हाफ बाउल और ऐड किया है। तो पूरा मैंने डेढ़ बाउल नारियल का बुरादा ऐड किया है और ये one bowl milk powder add किया। तो आप कोई भी कंपनी का मिल्क पाउडर ऐड कर सकते हैं। तो अब इन तीनों इंग्रेडिएंट्स को स्पून की हेल्प से अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, चीनी बिल्कुल बारीक होनी चाहिए। आप चाहें तो पीसने के बाद कपड़ा से भी छान सकते हैं। और ये देखिए, मैंने फोर टेबल स्पून दूध लिया है। तो अब थोड़ा थोड़ा दूध डालकर डो तैयार करेंगे। आप चाहें तो स्पून से दूध ऐड कर सकते हैं, नहीं तो कहीं ज़्यादा गिर ना जाए और डो गीला हो जाए। तो देखिए, मैं बिल्कुल एक एक बूंद डालकर मिक्स कर रही हूँ। तो अब स्पून को हटा देंगे और हाथ से गूंदेंगे ताकि हमें पता चले कि ये कितना गीला है या कितना टाइट है। तो हमें इसका सख्त डो लगाना है, बिल्कुल इस तरह से आटा की तरह गूंध लेंगे। तो देखिए, पंच मार मार कर मैंने आटा की तरह गूंध लिया है, बिल्कुल सख्त डो हमने लगाया है। और ये देखिए, मैंने दो हिस्सा में।
डिवाइड कर दिया है तो एक छोटा है और एक में एक समझिए सिक्सटी परसेंट और एक फोर्टी परसेंट है। तो जो फोर्टी परसेंट वाला है इसमें कलर ऐड करेंगे तो आप अपने पसंद का कोई भी कलर ऐड कर सकते हैं। तो इसमें मैंने ग्रीन फ़ूड कलर ऐड कर दिया है और अच्छी तरह से मिला दिया है और ये वाइट डो है। तो चलिए मिठाई बनाते हैं अब। तो आप कोई साफ पन्नी ले लें और इसके ऊपर पहले मिठाई बनाने से पहले इसे डो को थोड़ा सा सॉफ्ट कर लें। तो देखिए ये कितना चिकना हो गया है। अब इस तरह से इसे फोल्ड करते हुए लंबा करेंगे। तो आपको जितनी मोटी मिठाई बनानी है आप इसे उतना ही मोटा रख सकते हैं और इस तरह दोनों हाथों से इसे एक बराबर लंबा कर लीजिए। तो देखिए ये मैं लंबा करके तैयार कर ली हूँ। अब ये जो ग्रीन वाला इसे भी दो हिस्सा में कर लेंगे। तो मैंने इसे दो जगह कर लिया बराबर बराबर तोड़कर और इसे भी इस तरह से गोल बनाने के बाद हथेली से इसे रोल करते हुए लंबा करेंगे। तो देखिए इसे लंबा कर, करेंगे। तो जितना वाइट वाला है लंबा है उतना ही लंबा मुझे इस ग्रीन वाले को भी करना है। तो देखिए इस तरह से नाप लेंगे कि बराबर हुआ या नहीं। तो देखिए थोड़ा सा छोटा है तो इसे और बड़ा करके मैंने नाप रही हूँ। तो देखिए ये बिल्कुल बराबर है। तो दूसरा वाला भी इसी तरह से रोल करते हुए लंबा करेंगे। तो देखिए ये दोनों लम हो गया एक बराबर, एक साइज़ का, तो बिल्कुल वाइट वाले के बराबर है। तो इसके ऊपर में ग्रीन वाला रख कर चिपका लेंगे और इस तरह से रोल करेंगे ताकि अच्छी तरह से चिपक जाए। और दूसरा वाला इसके साइड में चिपकाएंगे। देखिए इस तरह से हल्के हाथों से चिपका लेंगे। और अब तो अब इसे रोल रोल घुमाएँगे। तो देखिए एक साइड से बिल्कुल हल अच्छी तरह से घुमाने के बाद ताकि अच्छी तरह चिपक जाए। तो देखिए इस तरह से एक साइड से पहले फोल्ड करेंगे, उसके बाद दूसरी साइड से फोल्ड कर लेंगे और फोल्ड करने के बाद इसे दोनों हथेली से अच्छी तरह से रोल करेंगे ताकि बिल्कुल एक दूसरे में समा जाए। बिल्कुल पता भी ना चले कि ये अलग-अलग है। तो देखिए ये कितनी अच्छी तरह से एक दूसरे में समा गया है और डिजाइन बन गया। तो आप किसी एल्युमिनियम फॉइल में लपेट कर रख सकते हैं या फिर इसी तरह से पिन्नी में भी लपेट कर रख सकते हैं। तो देखिए ये रोल करने में फिसल रहा था पिन्नी में, तो मैंने इसे किचन के स्लेब पर इसे फोल्ड कर लिया। तो इसे 20 मिनट तक मैंने फ्रीजर में सेट होने के लिए रख दिया था। तो 20 मिनट के बाद ये सेट हो गया है। तो अब इसे जैसे मर्जी वैसे आप काट सकते हैं। तो इस तरह से पीस पीस काट लेंगे मिठाई के आकार का। तो देखिए मैं इस तरह से इतना ही छोटा-छोटा मैं मिठाई कट कर लूँगी। तो फ्रेंड्स ये मिठाई देखने में बिल्कुल रस्सी में जैसे बल होता है, उसी तरह का इस मिठाई में भी बल होता है। तो मैं आप लोगों को प्लेट लगा कर दिखा रही हूँ। देखिए ये कितनी अच्छी मिठाई बनकर तैयार हुई है। तो फ्रेंड्स अगर आप लोगों को मेरी मिठाई की रेसिपी पसंद आई हो तो अपने फैमिली फ्रेंड में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर दीजिएगा, फैमिली फ्रेंड में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले, आपसे मेरी कोई भी वीडियो मिस ना होने पाए। तो चलिए मैं अपने वीडियो का एंड यहीं पर करती हूँ।